तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास को। और आज हम लोग इंडियन Constitution की अपनी इस क्लास में बात करेंगे संविधानवाद की, Constitutionalism और Constitution में क्या बेसिक डिफरेंस होता है उसकी बात करेंगे। और हमारे Constitution में जो भी हमने प्रिंसिपल अलग-अलग कंट्री से अडॉप्ट किए हैं, बोरोड किए हैं, उसके बारे में जानेंगे कि कौन सा प्रिंसिपल हमने किस कंट्री से लिया है। इन्हीं दोनों चीज़ों पर आज हमारी फोकस रहेगी। और एक बेसिक इंट्रोडक्शन जो हमारे Constitution के फीचर्स वगैरह हैं वो आज हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम कल से अपना प्रियम्बल के चैप्टर पे आ जाएंगे। दो दिन में हमारा प्रियम्बल भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम बात करेंगे संविधानवाद और संविधान में क्या डिफरेंस है, Constitutionalism और Constitution में क्या डिफरेंस होता है उसकी हम बात करते हैं। ठीक है, इसको पहले समझते हैं। राइटअप तो है ही हमारे पास, लेकिन समझना भी ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए, बेसिक डिफरेंस हम क्या कर रहे हैं, Constitution और Constitutionalism, संविधानवाद और संविधान, इन दोनों में अंतर क्या है, इसको हमको समझना है। सबसे पहले आपको थोड़ा सा रिकॉल करना होगा कि Constitution क्या होता है, हमने क्या समझा था। Constitution क्या था? रूल्स एंड रेगुलेशन ही तो थे, रूल्स एंड रेगुलेशन। इस रूल्स एंड रेगुलेशंस में हमने क्या किया, हमने लैंड अपना डिसाइड कर दिया कहाँ से कहाँ तक है, हमने सिटीजनशिप के कॉन्सेप्ट दे दिया, हमने इलेक्टोरल प्रोसेस दे दिया किस तरीके से रहेगा, हमने डीपीएसपी बता दिया, फंडामेंटल राइट्स बता दिए, एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ को बता दिया, पार्लियामेंट को बता दिया। और ये सब चीज़ें क्या होती हैं, Constitution खुद से स्वीकार किया जाता है, अपनी इच्छा से स्वीकार किया जाता है। ठीक है, ये चीज़ तो हमने ऑलरेडी देखा है कि संविधान में ये सारी चीज़ें हो गई। ठीक है, लेकिन क्या इतने भर से सब कुछ हो जाएगा? आप एग्ज़ाम आपका अगर दो महीने बाद रहता है, आप खूब प्लानिंग करते हैं कि हम सुबह छः बजे उठ जाएंगे, सिक्स ए एम पे हम उठ जाएंगे, एक घंटे हम एक्सरसाइज करेंगे, फिर एक घंटे हम, तीन घंटे हम पढ़ाई करेंगे, फिर हम स्कूल जाएंगे, कॉलेज जाएंगे, फिर उसके बाद वहाँ से आके एक घंटे रेस्ट करेंगे, फिर तीन घंटे हम पढ़ाई करेंगे। को पूरी प्लानिंग करते हैं। उसके बाद में पहले महीने क्या चलता है, छः बजे उठने के बजाय आप आठ बजे उठे। अब जब आठ बजे उठे तो एक्सरसाइज का टाइम ख़त्म हो गया। तीन घंटे आप पढ़ने वाले थे, आपके पास दो घंटे बचे, लेकिन आप डेली रूटीन के वर्क्स में एक घंटे चले गए। अब आपके पास सिर्फ एक घंटा बचा, ले दे के किसी तरह आप पढ़ लिए, फिर आपके बाहर निकलने का टाइम आ गया। आने के बाद में आपको पढ़ना था, लेकिन आप कहे थक गए हैं, थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। तीन घंटे पढ़ना था, एक बार नींद लगी तो दो घंटे सोते रह गए। तो पढ़ने का टाइम कितना बचा, एक घंटे। छः घंटे की आपने पढ़ने की प्लानिंग की थी और अल्टीमेटली आप दो घंटे पढ़ पाए ले देके। तो क्या जो प्लानिंग किया और जो रियलिटी में हुआ, क्या वो सेम है? नहीं, वो अलग हुआ। ऐसे ही ये तो Constitution तो हमने एक आइडियल दस्तावेज एकदम आदर्श रूप में बना दिया, आइडियलिस्टिक की यही होना चाहिए, ये यही होना चाहिए, वैसा हमने बना दिया एकदम आइडियलिस्टिक वे में कि ऐसा ऐसा हमको करना है। लेकिन क्या रियलिटी में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये भी तो देखना है। खाली नियम कानून बना देने से, रूल्स रेगुलेशन बना देने से क्या काम हो गया, ये चेक करना पड़ेगा ना भाई कि काम सही तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। बनाया था छः घंटे पढ़ने के लिए, दो घंटे पढ़ रहे हैं, लेकिन अब क्या करना पड़ेगा आपको, ये अगर बनाया है तो उस पर फोकस भी तो करना पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ सही तरीके से चलती रहे। आपने सुबह छः बजे उठने का काम किया तो आपने इसको इसके लिए क्या किया, आपने अलार्म सेट कर लिया। छः बजे आपको उठना है, एक बार में नींद नहीं खुलेगी, आपने पाँच पैंतालीस का अलार्म सेट कर लिया, पाँच पचपन का सेट कर दिया, और फिर आपने छः बजे का सेट कर लिया। फिर भी आप नहीं हुए उठे तो आपने घर के किसी मेंबर को बोल दिया कि हमको भैया छः पंद्रह तक ना उठे तो उठा देना। तो अपने आपने क्या किया, यहाँ पे अपनी तरफ से मेजर लिया, साथ में आपने किसी और को भी बोल दिया कि भाई ठीक है, अगर नहीं उठ पाते तो हमको बता देना, ठीक है। उसके बाद में शाम को जब आप रेस्ट करने के लिए गए तो आप किसी को बोल दिए कि भाई हम तीस मिनट तक रेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद हमको उठा देना, कहीं ऐसा ना हो जाए सोते रहें। अलार्म यहाँ पर भी लगा दिया, खुद से अलर्ट हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पर अपने आप को उस प्लानिंग से बांधे रखने के लिए क्या कर रहे हैं आप, आप कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स ले रहे हैं, किसी को एक को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दे रहे हैं कि भाई ठीक है इसको देखते रहना, हम इतने पे कर लें, ठीक है, अगर नहीं हो पाए तो हमको बता देना क्या करना है, अब तुम्हें उठना है। तो संविधानवाद और संविधान में बेसिक डिफरेंस यही है। संविधान ने आपको बता दिया कि आपको क्या-क्या करना है, आपके क्या-क्या फंक्शंस हैं, what are your functions, कैसे करना है, क्यों करना है, ये सब कुछ आपने संविधान ने आपको बता दिया। लेकिन संविधानवाद, Constitutionalism क्या कहता है? ये कहता है, चेक करता है कि जो इसने बताया है क्या रियलिटी में वही हो रहा है। फंडामेंटल राइट्स अगर दिए गए हैं सिटीजन्स को, नागरिकों को, तो क्या वो लोगों को मिले हैं, वो उसको एंजॉय कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, उस चीज़ का लाभ ले पा रहे हैं कि नहीं ले पा रहे हैं, उसका एडवांटेज ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। डीपीएसपी में गाइडलाइंस दी गई है कि गवर्नमेंट किस तरीके से पॉलिसी बनाएगी, तो क्या रियलिटी में गवर्नमेंट उस तरीके से पॉलिसी बना रही है कि नहीं बना रही है। इलेक्शन का प्रोसेस डिसाइड कर दिया गया, लेकिन क्या वास्तविकता में इलेक्शन उसी रूल तरीके से हो रहा है कि नहीं, कहीं बायसनेस तो नहीं हो रही है, गवर्नर की नियुक्ति में कहीं बायसनेस तो नहीं हो रही है। जो भी रूल्स रेगुलेशन बताए गए हैं, बनाए गए हैं, वो सही तरीके से क्रियान्वयन में है या नहीं है। रिस्पॉन्सिबिलिटी जो इसको जी दी गई है, जुडिशरी को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, एग्जीक्यूटिव को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, लेजिस्लेटिव को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को ठीक तरीके से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। यही सब क्या बताता है, संविधानवाद करता है, Constitutionalism करता है। अगर Constitution आपको आइडियलिस्टिक वे में बताता है तो ये आपको क्या बताता है कि आप सही तरीके से कर रहे हैं कि नहीं, अगर उसमें कमी है तो आपको उसमें इंप्रूवमेंट करने के लिए बताता है। ये आपका प्रैक्टिकल वे में बताता है। ये एक थ्योरेटिकल था, Constitution एक थ्योरेटिकल था कि हाँ ये ये आपको करना है, लेकिन Constitutionalism क्या है, ये एक प्रैक्टिकल अप्रोच है। आप अपने आप को एक्सपीरियंस करते हैं कि हाँ हम क्या सही किए, क्या गलत किए, और उसके अकॉर्डिंग आपने अपने आप में इंप्रूवमेंट किए लिया और डिसीजन लिया। यही क्या होता है, संविधानवाद होता है, Constitutionalism यही होता है। ठीक है, तो संविधान क्या है, Constitution क्या है और Constitutionalism क्या है, ये दोनों में बेसिक डिफरेंस होता है। ठीक है, क्लियर है किसमें क्या है क्या नहीं है। ठीक, अब यही चीजें हमको यहाँ पर थ्योरी में दे रखा है। संविधान किसी राष्ट्र की रक्तधारा, जीवन दर्शन, नागरिकों के हितों की गारंटी की भूमिकाएँ अदा करता है। मतलब life, philosophy of life, citizens को जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं वो उन तक सही तरीके से पहुंच रहे हैं कि नहीं पहुंच रहे हैं, ये सब कौन देखता है, Constitutionalism देखता है, संविधानवाद देखता है। संविधान एक आदर्शात्मक दस्तावेज है, आइडियलिस्टिक है, जो कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेटिव के जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसमें जो उनको दिया गया है उसको देखता है कि क्या-क्या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन संविधानवाद क्या है, Constitutionalism क्या है, ये सही तरीके से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसको चेक करता है। ठीक है, इसको ये चेक कर रहा है।
अदर जो इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं वो सही तरीके से फंक्शन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन होंगे वो तो Constitution ने बता दिया, लेकिन वो अपना फंक्शन सही तरीके से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं वो Constitutionalism बताएगा। संविधानवाद देखता है कि हाँ सब कुछ सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है। इस चीज़ों को कौन देखेगा? संविधानवाद देखेगा। सिर्फ लिख देने मात्र से, भूमिकाओं का वर्णन कर देने से सारे लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाते कि हाँ आपने कह दिया कि छह बजे उठना है तो उससे नहीं होगा। आपकी अपनी इच्छा भी होनी चाहिए, आपकी उस डायरेक्शन में मूवमेंट भी होना चाहिए कि हम छह बजे उठेंगे तभी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। सिर्फ प्लानिंग कर लेने से, टाइम टेबल बना देने से रिजल्ट नहीं मिलेगा, सिलेक्शन नहीं होगा। उसके लिए आपको एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी भी करनी पड़ेगी, ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन भी करनी पड़ेगी, रेगुलरिटी ले आनी पड़ेगी। तो वही सब सारी चीज़ें क्या होती हैं, संविधानवाद होती है। ये एक प्रोसेस है। संविधान तो आपका एक एंड रिजल्ट हो गया जहां तक आपको पहुंचना है, लेकिन संविधानवाद Constitutionalism क्या हो गया, प्रोसेस है। कब तक का, जब तक कि हम एंड रिजल्ट तक अपने ना पहुंच जाएं। ये कंटिन्यूअस चलने वाली प्रक्रिया है। आज आपने कुछ किया, अपने एक्सपीरियंस से उसमें अपनी मिस्टेक को रियलाइज़ किया, फिर इम्प्रूवमेंट किया, फिर कुछ मिस्टेक आई, फिर उसको रियलाइज़ करते हुए फिर इम्प्रूवमेंट किया। तो ये कंटिन्यू चलने वाली एक प्रोसेस है, ठीक है, ठीक, जिससे क्या होता है कि जो हमारे एंड रिजल्ट्स हैं Constitution के, उसको हम प्राप्त कर सकें। Constitutionalism एक तरीके से मीन्स हैं जो क्या करते हैं, Constitution के जो हमारे टारगेट हैं, एम है, एंड रिजल्ट हैं, उसको प्राप्त करने में हमारी सहायता करते हैं, ठीक है। Constitution क्या था, आइडियलिस्टिक था, एकदम स्टेबल होते हैं, सरकार के अंगों का सीमांकन होता है, ये प्रैक्टिकल होता है, चेंजेस होते रहते हैं, डायनेमिक है। क्यों? क्योंकि आपने जो भी कमी देखी उसको दूर करने का प्रयास करते जाते हैं और इसी वे में Constitutionalism फंक्शन करता है। Constitution आपका एंड रिजल्ट है, तो Constitutionalism क्या है, मींस, जिस वे में आपको उस एंड रिजल्ट को प्राप्त करना है, ठीक है। ये आपका फाइनल एम है, तो उस फाइनल एम को प्राप्त करने के लिए आपका प्रोसेस है, किन किन प्रोसेस को आप फॉलो करेंगे जिससे आप अपने एम तक पहुंच सकें। ये आपका थ्योरेटिकल अप्रोच है कि हाँ यह होना चाहिए। ये आपका प्रैक्टिकल अप्रोच है कि क्या हो रहा है, उन गलतियों से सीखें, अगर कुछ कमियां हैं तो, उस गलती है तो उसके बाद में उसको इम्प्रूव करें। ये एक डायनेमिक अप्रोच है।
ये आइडियलिस्टिक है और ये सरकार के सभी अंगों की भूमिकाएँ लागू करवाता है। ये बता देता है कि भाई जुडिशरी ये करेगी, एग्जीक्यूटिव ये करेगा, और ये इंश्योर करता है कि जुडिशरी वो करती रहे। ठीक है, ये एक्सपीरियंस से आता है। आप कोई फंक्शन हो रहा है उसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि उसकी कमियों को उसके अकॉर्डिंग अपनी कमियों से उसको सीखते हुए आप उसको दूर करने का प्रयास करते हैं। इसे नागरिकों के द्वारा एक बार में ही अपना लिया जाता है, मतलब एडॉप्ट कर लेता है नागरिक एक बार में कि हाँ यही हमारा संविधान है। लेकिन ये सिटीजन हर बार में अपनी गलतियों से सीखते हुए उसमें इंप्रूवमेंट करते हुए कई बार एडॉप्ट कर सकता है सीक्वेंशियल वे में, जब तक परफेक्शन ना मिल जाए, मतलब Constitution के एम ना मिल जाए। ये सब कुछ एक्टिव बनाए रखता है पूरे प्रोसेस को, ठीक है। और ये इंस्टीट्यूशन के जो कौन क्या करेगा ये सारे इंस्टीट्यूशन को डिसाइड कर देता है, और इन इंस्टीट्यूशंस को एक्टिव बनाने का काम कौन करता है, Constitutionalism करता है, ठीक है। तो संविधान क्या होता है, संविधानवाद क्या होता है, अब आप समझ सकते हैं और जान सकते हैं, ठीक है। अब कैसे होता है, जुडिशरी तो अपना काम करेगी ही। कई बार आप सुनते हैं कि सेल्फ रिकॉग्निशन ले लेती है, ठीक है, कहीं जीप पलट गई तो उसको ले लिया, कहीं कुछ फार्मर से रिलेटेड मुद्दा हो गया तो उसको ले लिया, कहीं पर कहीं इंडस्ट्री से रिलेटेड मुद्दा हो गया तो उसको ले लिया। तो जुडिशरी अपना फंक्शन करती है। एग्जीक्यूटिव बॉडी ने, पार्लियामेंट ने कोई बिल पास किया है तो सही तरीके से पास हुआ है कि नहीं, अगर कोई उस पर क्वेश्चन उठाता है, कोई वहाँ पर जाता है तो जुडिशरी उस पर विचार करती है। मान लीजिए जुडिशरी तक कोई मैटर नहीं गया, समाज के किसी तबके में, किसी छोटे से गाँव में कुछ दिक्कत आ रही है, कुछ समस्या है, तो मीडिया क्या करेगी, मीडिया उसको हाईलाइट करेगी कि हाँ यहाँ पर ये समस्या है। मीडिया जब इसको हाईलाइट कर देगी तो सरकार तक, गवर्नमेंट तक वो चीज़ पहुँचेगी। गवर्नमेंट क्या करेगी फिर, गवर्नमेंट उस पर एक्शन लेगी। Civil society, civil society, civil societies होती हैं, छोटे मोटे एन जी ओज होते हैं जो समाज की समस्याओं को जानते हैं और समझते हैं, वहाँ तक पहुँचते हैं, लोगों से बात करते हैं, उसके बाद में उन बातों को हायर अथॉरिटी तक ले जाते हैं, जो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल पर्सन्स होते हैं उनको तक ले जाते हैं। हर जहाँ पर भी नहीं पहुँच पा रही है गवर्नमेंट, वहाँ पर वो पहुंचकर उनकी बातों को ऊपर अथॉरिटी तक ले जाकर उनकी बात को सही करवाने का प्रयास करते हैं, उनकी डिमांड को, जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने का प्रयास करते हैं। इंटेलेक्चुअल वर्क, हालाँकि अब तो ये अलग ही दुनिया में चलने लगे हैं, लेकिन इंटेलेक्चुअल वर्क जो होते हैं अपने कॉलम्स लिखेंगे न्यूज़पेपर में, बुक्स लिखेंगे, आर्टिकल्स लिखेंगे, जिससे क्या होगा, कोई मुद्दा होगा, कोई सामाजिक समस्या होगी, कोई सोशल बुराई होगी, उसको पब्लिक में ले आएँगे, पब्लिक डोमेन में ले आएँगे। और जब कोई पब्लिक डोमेन में कोई बात आएगी तो लोग उस पर बात करना शुरू करेंगे, और जब बात करना शुरू करेंगे तो धीरे-धीरे वो मुद्दा गवर्नमेंट तक पहुंचेगा, पार्लियामेंट तक पहुंचेगा और उसके अकॉर्डिंग बिल एक्ट बनेगा।
प्रेशर ग्रुप्स जो सरकार पर दबाव बनाकर रखते हैं कि हाँ ये काम ऐसे होना है, सही तरीके से काम नहीं हो रहा है, ये सब, ये सारी बातें जो हम गवर्नेंस में पढ़ते हैं एक एक करके। सिविल सोसाइटी, प्रेशर ग्रुप्स वगैरह, वहाँ पर हम डिटेल में पढ़ेंगे इनके बारे में। लेकिन ये क्या है, ये Constitutionalism के अंग हैं, ठीक है, Constitutionalism की बॉडी है जो ये इंश्योर करती हैं कि Constitution में जो जो अधिकार दिए गए हैं नागरिकों को, Constitution में जो भी फंक्शंस लिखे गए हैं वो सही तरीके से इफेक्ट में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, इसको यहाँ पर देखा जाता है और समझा जाता है। ठीक है, तो ये सारी बातें हम यहाँ पर करते हैं और जानते हैं। तो संविधान क्या होता है, संविधानवाद क्या होता है, ये हम अच्छी तरीके से अब समझ गए हैं। ठीक है, अब हमको क्या करना है, हमारी Constitution की मेकिंग जो है उसकी प्रक्रिया को समझना है। ठीक है, हमारी Constitution में जो संविधान बना हुआ है, हमारा संविधान कैसे बना है, अपने कौन-कौन सी चीज़ों को कहाँ से लिया है, उसको थोड़ा सा हम समझते हैं और जानते हैं। देखिए, आज़ादी की लड़ाई तो हमारे बहुत दिनों से चल रही थी, तो इसी तरीके से आज़ादी की प्रक्रिया जब चल रही थी तो 1929-30 में एक लाहौर में एक अधिवेशन होता है जिसकी अध्यक्षता पंडित नेहरू ने की थी, जवाहरलाल नेहरू ने। लेकिन इस घटना से पहले एक और इंसिडेंट हुआ था। क्या हुआ था? आपने साइमन गो बैक का नारा सुना होगा, साइमन कमीशन की आई थी 1927 में। ठीक है, साइमन कमीशन एक आया था। साइमन कमीशन के साथ समस्या क्या थी उसके बारे में भी थोड़ा सा, हर चीज़ें कनेक्टिविटी में है। देखिए, थोड़ा सा एक हिस्ट्री में, मॉडर्न हिस्ट्री में भी हमको घुसना होगा चीज़ों को समझने के लिए। 1909, 1919, 1927 और 1905। देखिए, अंग्रेज यहाँ पर जो भी चीज़ें कर रहे थे ना, बहुत ही इफेक्टिव वे में कर रहे थे, वो बहुत दूर की सोच के चलते थे। पहले भारत में ये हिंदू मुस्लिम वगैरह वाले झगड़े बहुत ज़्यादा नहीं थे, और यही समस्या अंग्रेजों को परेशान कर रही थी कि ये बहुत यूनिटी में अपोज कर रहे हैं, और इस यूनिटी में अगर वो अपोज करते रहेंगे तो उनके लिए समस्या बढ़ती जाएगी। तो उन्होंने क्या किया, डिवाइड एंड रूल का प्रिंसिपल ले आया, जिसके बारे में आप जानते ही हैं। डिवाइड एंड रूल का प्रिंसिपल ले आया, और इसी आधार पर उन्होंने कहा कि हम एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो बंगाल है, जो उस समय का सबसे बड़ा एक प्रोविंस हुआ करता था, उसको हम डिवाइड कर दे रहे हैं तीन प्रोविंस में। ठीक है, हालांकि उन्होंने कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं, लेकिन बैक माइंड में उन्होंने क्या किया, इसको इन्होंने हिंदू मुस्लिम का मुद्दा बनाया। उन्होंने एक मुस्लिम बाहुल्य वाले जो क्षेत्र थे और हिंदू बाहुल्य वाले जो क्षेत्र थे उसके अकॉर्डिंग डिवीजन क्रिएट किया। और उसके बाद में धीरे धीरे इसी तरीके से चलते चलते 1906 में मुस्लिम लीग का गठन भी हो जाता है, ठीक है। और यहाँ से हिंदू मुस्लिम का बीच में एक डिवीजन आ गया और ये अपने लिए पावर की बात करते, ये अपने लिए बात करते। तो 1909 में एक एक्ट ले आते हैं, कौन? अंग्रेज ले आते हैं। हर 20-20 साल पे लगभग ये लोग लाते थे, 10 साल 20 साल पे लाए हैं। तो इस समय लोगों को बहुत उम्मीद थी कि अंग्रेज हमको कुछ अधिकार देंगे, कुछ हमको राइट्स देंगे, दोनों को इच्छाएं थी। लेकिन इन्होंने इसमें क्या किया, इनको तो खूब अधिकार दिए लेकिन इनको नहीं दिए। क्यों नहीं दिए? क्योंकि इनको डिवाइड एंड रूल का गेम खेलना था। थोड़ा सा लोगों ने अपोज किया, चलता रहा, फिर ऐसे ही दस साल बीत गए। लेकिन इन्होंने कहा कि ठीक है, हम धीरे धीरे आपको उन्नीस सौ दस साल बाद फिर से एक और ले आएंगे, उसमें आपको भी देंगे, जो भी आप अधिकार चाह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम देंगे। लोगों ने कहा ठीक है। 1990 में, 1919 में भी ऐसे ही एक मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया। इसमें भी अधिकारों को लेकर दोनों पक्ष खूब कौतूहल में थे कि हमको खूब राइट्स मिलेंगे, खूब अधिकार मिलेंगे, हम आज़ादी की लड़ाई के लिए जो कर रहे हैं हमको उसमें हमको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। यहाँ भी अंग्रेजों ने गोला दे दिया और कहा कि धीरे धीरे हम कुछ आपको दे रहे हैं, लेकिन हम टेन इयर्स में इसको क्या करेंगे, रिव्यू करेंगे कि आप लोग आज़ादी आज़ादी के लिए तैयार हैं कि नहीं, अधिकारों के लिए तैयार हैं कि नहीं तैयार हैं, उसके बाद में हम और भी आगे कुछ देंगे। लोगों ने कहा चलो ठीक है, सौ में से पचास ही मिला लेकिन कुछ तो मिला। चलती बात हुई, दस साल के लिए लोगों ने फिर शांति बरत ली, धीरे धीरे जैसे जो चलता था चलता रहा। तो 1919 के बाद में अगला दस साल कब आना था? 1929 में आना था। लेकिन क्या हुआ, 1927 में ही ब्रिटेन में आ गए इलेक्शन। और यहाँ पर जब इलेक्शन आ गए तो जो उस समय पार्टी गवर्नमेंट में थी, सत्ता में थी, उसके हारने के ऐसे आसार बन रहे थे कि वो हार जाएगी, और जो अपोजिट पार्टी थी वो प्रो इंडियन पार्टी थोड़ी सी थी। तो इन्होंने क्या किया कि 10 साल बाद जो कमेटी आनी थी अधिकारों की जांच वगैरह के लिए, उसको उन्होंने 1927 में ही साइमन कमीशन नाम से भेजने का डिसीजन ले लिया।
और इसके जो मेंबर्स बनाए गए, इसके जो मेंबर्स बनाए गए वो क्या थे? वो सारे के सारे वाइट मेंबर्स थे, मतलब कि सारे के सारे अंग्रेज मेंबर थे, ब्रिटिशर्स थे, उसमें कोई भारतीय थे ही नहीं। तो जब उसमें कोई भारतीय थे ही नहीं, इंडियंस थे ही नहीं, तो भारत के लोगों ने कहा भाई जब इसमें कोई इंडियन ही नहीं तो हमारा पक्ष रखेगा कौन, इस तरीके से तो काम नहीं चलेगा। इसीलिए लोगों ने अपोज करना शुरू किया, साइमन वापस जाओ, Simon go back, go back. Lala Lajpat Rai ji की मृत्यु भी हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से चलता रहा। तो यहीं पर जो उस समय के भारत सचिव थे अंग्रेज सरकार के, उन्होंने क्या किया, भारतीयों से कहा भाई तुम लोग बहुत ज़्यादा अपोज कर रहे हो, बहुत उछल रहे हो, एक काम करो तुम खुद बना के दिखाओ एक Constitution, और अगर सबने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो हम उसको लागू कर देंगे। कांग्रेस वगैरह भी खूब एकदम जोश में आ गई, ठीक है हाँ बनाएंगे, क्यों इसमें कौन सी बड़ी बात है। लेकिन अंग्रेज तो चालू थे, उनको मालूम था कि इंडिया में इतनी डाइवर्सिटी है कि एक पेज पे सब लोग आ जाएं पॉसिबल ही नहीं है। तो पंडित नेहरू के जो पिताजी थे मोतीलाल नेहरू, उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि भाई आप बताइए, बनाइए एक। तो उन्होंने एक नेहरू रिपोर्ट नाम से जाना जाता है, उसको उन्होंने दिया 1928 के राउंड में, और कहा कि हमको डोमिनियन स्टेटस दीजिए। इसी रिपोर्ट में पहली बार फंडामेंटल राइट्स की भी बात की गई थी। डोमिनियन स्टेटस दीजिए जिसमें जो मेजर आपके जैसे फॉरेन पॉलिसी हो गया, डिफेंस वगैरह को अपने पास रखिए, लेकिन सारे अधिकार बाकी हमको दीजिए। लेकिन इस नेहरू रिपोर्ट पे सभी लोग सहमत नहीं हुए, जिन्ना भी किसी बात पे सहमत नहीं हुए, कुछ भी हुआ। हालांकि एक चीज़ और आप ये लगे कुछ लोग निगेटिव वे में ले लेते हैं, लेकिन जिन्ना अब तक 1929 जब तक ये रिपोर्ट नहीं आई थी तब तक पूरी तरीके से अच्छे आदमी की तरह से बिहेव करते थे, पूरी तरीके से एक इंडिया के वे में हमेशा रहते थे। लेकिन यहीं से चीज़ें बदलनी शुरू हुई। नेहरू ने 19 रिपोर्ट जब आती है तो जिन्ना ने कुछ पॉइंट्स रखे कि भाई ये ये करिए। फिर जब जिन्ना ने बात रखी तो जो हिंदू संगठन थे उन्होंने भी अपनी बात रखी कि भाई इसको कर रहे हैं, इनको आप ये अधिकार दे रहे हैं तो हमको भी दीजिए। तो फिर नेहरू रिपोर्ट में फाइनली क्या हुआ कि न तुम्हारी न इनकी, हम कुछ नहीं करेंगे, चाहे एज it is report दे दी। फिर भी जिन्ना मान गए, कुछ बातों पे बात हो गई। लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, इस पे कुछ एक्शन नहीं लिया। अंग्रेजों ने कुछ एक्शन नहीं लिया। एक साल बीत गए और बात हुई थी कि भैया एक साल में आप लागू कर दीजिएगा नहीं तो ठीक नहीं होगा। एक साल बीत गए, कुछ नहीं हुआ, तो 1929 में और 30 में लाहौर में एक अधिवेशन होता है, एक समिट बुलाई जाती है, नेहरू जी को अध्यक्षता दी जाती है, पंडित जवाहरलाल नेहरू को। उन्होंने क्या किया, भैया हमारे पापा की बात तुम लोग नहीं माने थे, अब ठीक है, अब हम डोमिनियन स्टेटस हमको नहीं चाहिए, हमको कंप्लीट फ्रीडम चाहिए। और यहीं पर 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर एक पहली बार भारत का फ्लैग अपनाया गया और फहराया गया और कहा गया इस दिन को हम लोग हमेशा एक इंडिपेंडेंस डे की तरह से मनाएंगे। और इसीलिए हमारा जो संविधान है इस दिन लागू भी किया गया, क्योंकि इस दिन की इंपॉर्टेंस 26 जनवरी की बनी रहे, यही कारण था। फुल फ्रीडम की बात की गई, सब कुछ कहा गया, लेकिन अंग्रेज मानने को तैयार नहीं थे। समय बीतता गया, आ गई क्या, सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय पे क्या था, अंग्रेजों को भारतीयों का, इंडियंस का सपोर्ट चाहिए था। बिना इंडियन के सपोर्ट के तो कुछ काम होता नहीं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में तो गांधी जी के कहने पे लोगों ने सपोर्ट कर दिया था। गांधी जी ने भी को लगा था कि हम लोग की बात मान ले रहे हैं ये लोग, तो हो सकता है हमको कुछ अधिकार दें, आज़ादी दें। आपको याद होगा 1919 में एक्ट आने वाला था और उससे पहले ही हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वार, लेकिन 1990 एक्ट में इसमें तो इन्होंने धोखा दे दिया। तो अब सेकेंड वर्ल्ड वार में जब इन्होंने कहा कि हम ये करेंगे ये करेंगे, तो लोगों ने कहा भैया हमको कुछ नहीं मतलब है, तुम कुछ नहीं करते हो। इन्होंने अगस्त ऑफर दिया 1940 में, इन्होंने क्रिप्स कमीशन भेजा, ठीक है, उससे भी बात नहीं बनी। 1945 में भी समिट आई, नहीं बनी। फिर उसके बाद कैबिनेट प्लान फाइनली आता है, उसमें ये कह दिया था कि भारत अपना संविधान सभा बनाए, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म हो गया था, अमेरिका पावर में आ चुका था। अमेरिका ने कहा था सबको कि सारी कॉलोनियों को फ्री करिए, कैपिटलिस्ट माइंडसेट रखिए। उसके दबाव में भारत को भी आज़ाद करने का फैसला लिया गया। कैबिनेट कमीशन बनता है, उसने कहा कि आप अपनी एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाइए। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन जाती है 1946 में। अब बन तो गई, लेकिन क्वेश्चन वही जो पहली क्लास में डिस्कस किया था, कैसे दें भाई, क्या क्या दें, कैसे दें, हाउ, what, वाई, सब कुछ था। तो क्या किया गया, अदर कॉन्स्टिट्यूशंस का जितने अलग-अलग संविधान थे उनका क्या किया गया, रिसर्च किया गया, पढ़ा गया, समझा गया और उनके जो बेसिक फिलॉसफी थी उसको एडॉप्ट किया गया। एज इट इज अडॉप्ट किया गया क्या? नहीं, एज इट इज नहीं किया। हमने जैसे जो हेडिंग थी एक समझिए उसको ले लिया, लेकिन अपने यहाँ के अनुसार उसके जो क्लॉजेस थे वो अपने अकॉर्डिंग डाले और जो हेडिंग्स थी उसके यहाँ से ले लिया। बेसिक जो फंडा थे वो लिया, लेकिन सारे प्रोसेस अपने अकॉर्डिंग उसको सेट किए। अब वही चीज हमको देखनी है कि हमने कहाँ से क्या लिया है, हमने कहाँ से क्या लिया है, वो चीज है जो कई बार क्वेश्चंस एग्जाम में इस तरीके से पूछ लिए जाते हैं, इसलिए याद रखिएगा। अब अंग्रेज हमारे यहाँ शासन करते थे तो 1935 में भी ये एक्ट ले आए थे, इनसे हम बहुत प्रभावित थे और यही हमारे प्रचलन में भी चल रहा था, तो हमने यहाँ से भी बहुत सारी चीज़ें ली। जुडिशरी का कॉन्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट वगैरह हमने यहाँ से लिया। इमरजेंसी प्रोविजंस हमने लिए थे। पब्लिक सर्विस कमीशन, स्टेट्स में गवर्नर का पोस्ट हमने यहीं से लिया। तो ये पॉइंट हमने कहाँ से लिए थे? यहाँ से। उसके अलावा ब्रिटेन का हमारे यहाँ शासन बहुत दिनों से था, तो हम ब्रिटेन से प्रभावित प्रभावित थे, उसको भी हमने लिया। क्या क्या लिया? Rule of law, parliamentary form of government, संसदीय सरकार, प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी प्राइम मिनिस्टर की, लोकसभा का स्पीकर होगा, राज्यसभा और लोकसभा जैसी डबल द्विसदनीय व्यवस्था होगी, कैग का पोस्ट होगा, सीईसी होगी, सीआईसी होगी, सीवीसी होगी, ये सारे जो होंगे। एकल नागरिकता होगी, केवल एक भारत की नागरिकता रहेगी, स्टेट्स की नागरिकता नहीं रहेगी, सिटीजनशिप नहीं रहेगा, केवल एक इंडियन सिटीजनशिप रहेगा। ये सारे कॉन्सेप्ट हमने कहाँ से ले लिए? ब्रिटेन से। उसके बाद हम गए यूएसए। फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकार, वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति का पद, संविधान की प्रस्तावना, प्रियम्बल, Written Constitution का कॉन्सेप्ट, राज्यसभा में सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो, जुडिशियल रिव्यू और जुडिशरी एकदम इंडिपेंडेंट वे में काम करे, ये सारी चीज़ें हमने यूएसए से ली। इसके अलावा प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट कैसे किया जाता है, कब राष्ट्रपति को हटाया जाएगा, कैसे हटाया जा सकता है, वो भी हमने क्या लिया, यहीं से लिया, यूएसए से ही। और प्रेसिडेंट जो डिफेंस का होगा, तीनों सेनाओं का प्रेसिडेंट रहेगा, कमांडर रहेगा, सुप्रीम कमांडर, ये भी हमने यूएसए से लिया। तो इन सभी चीज़ों को आप नोट करके रिवाइज जरूर करिएगा। इसी तरीके से हमने आयरलैंड से भी लिया। आयरलैंड से हमने डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट लिया है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल। भारत के प्रेसिडेंट का इलेक्शन किस तरीके से होगा, राज्यसभा में कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं, इसका कॉन्सेप्ट भी हमने आयरलैंड से लिया। जर्मनी से क्या हमने लिया कि जो भी फंडामेंटल राइट्स हमको दिए हैं उसका सस्पेंशन किस तरीके से इमरजेंसी के टाइम पे हो सकता है। यूएसएसआर से हमने फंडामेंटल ड्यूटीज़ और सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस के कॉन्सेप्ट लिए, ये सारी चीज़ें यहाँ से हमने ली। इन सभी चीज़ों को एक बार फिर से देख के रिवाइज जरूर करिएगा, नहीं सब मिस हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया, तीन लिस्ट हमने बनाई है, एक यूनियन लिस्ट जिसपे सेंटर का लॉ बनाता है, एक स्टेट लिस्ट जिसपे स्टेट का कानून बनाता है, और एक कॉन्करेंट लिस्ट जिसपे दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर स्टेट ने भी बना दिया, यूनियन ने भी बना दिया तो यूनियन वाला माना जाता है। तो ये कॉन्करेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट हमने कहाँ से लिया है, ऑस्ट्रेलिया से लिया है। कई बार आप सुनते हैं कि पार्लियामेंट की जॉइंट सिटिंग हो रही है, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर साथ में बैठ रहे हैं, तो ये हमने कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया, ये भी ऑस्ट्रेलिया से लिया। कल हमने पढ़ा था फेडरल स्ट्रक्चर जो यूनियन फॉर्म का हमने लिया है वो कहाँ से लिया है, कनाडा। सेंटर और स्टेट के रिलेशंस के कॉन्सेप्ट को भी हमने यहीं से लिया है।
सुप्रीम कोर्ट कई मैटर पर हमको से कई बार प्रेसिडेंट एडवाइस लेते हैं, उसका कॉन्सेप्ट भी हमने यहीं से लिया है, कनाडा से ही। गवर्नर का अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करेगा, कैसे करेगा, वो भी कॉन्सेप्ट यहीं से लिया है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट साउथ अफ्रीका से है। Rajya Sabha election process South Africa से। Procedure established by law Japan. France से हमने रिपब्लिक वर्ड लिया, लिबर्टी लिया और बंधुता लिया। तो ये ये पॉइंट थे जिससे हमने जहाँ जहाँ से जो जो चीज़ें एडॉप्ट की हैं। एक बार फिर से आपको याद रखना है कहाँ कहाँ से इमरजेंसी है, जुडिशरी, पब्लिक सर्विस, राज्यसभा। देखिए यहाँ पर राज्यपाल का पोस्ट केवल है, ठीक है, राज्यपाल का पोस्ट है, कहाँ से, 1935 से। लेकिन उसका अपॉइंटमेंट कैसे होगा, उसका अपॉइंटमेंट कैसे होगा वो हमने कहाँ से लिया है, गवर्नर का अपॉइंटमेंट हमने कनाडा से लिया। पोस्ट अगर हमने कहाँ से लिया, 1935 के एक्ट से, तो अपॉइंटमेंट कहाँ से लिया, कनाडा से लिया, ठीक है। और राज्यसभा के इलेक्शन प्रोसेस को हमने साउथ अफ्रीका से लिया है, तो राज्यसभा में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे वो कहाँ से लिया है, वो हमने आयरलैंड से लिया है, ठीक है, वो हमने आयरलैंड से लिया है। तो हर चीज़ को हमने अलग-अलग लिया है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट लिए हैं, लेकिन एक्चुअल हमने अपने अकॉर्डिंग ही उसको चूज़ किया है। इस तरीके से हमारी संविधान सभा बनी थी 1946 में, और उसके बाद में 284 लोगों ने फाइनली साइन किया, और 26 नवंबर, ये सारी बातें तो कल वैसे हम करेंगे ही, को हमारा संविधान प्रभु प्रभाव में आ गया, लागू 26 जनवरी 1950 को हुआ, जिस दिन हम लोग रिपब्लिक डे मनाते हैं। और इसी में हमारा मेन शुरुआत होता है प्रियम्बल से, जिसके बारे में हम कल शुरुआत कर देंगे, ठीक है। तो कल हम लोग प्रियम्बल से शुरुआत करेंगे। जो बेसिक Constitution का इंट्रोडक्शन था वो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो कल हम लोग प्रियम्बल से शुरुआत करेंगे। कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं।